हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे मंटू स्टडी सेंटर में। इस वीडियो में सीखने वाले हैं reasoning analogy, जो कि हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। देखिए एस एस सी जी एल में पूछा गया था 2015 में यह क्वेश्चन। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, जिस प्रकार दो का संबंध पाँच से है तो उसी प्रकार पाँच का संबंध क्या होगा? इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, आप लोग वीडियो को रोकिए और बनाइए। अब कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि हम दो का ऐसी करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे तो दो दूना के चार हो जाएगा और एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। पाँच ठीक है, दिया है। अगर सेम वैसा ही इसमें भी करेंगे तो नहीं आ पाएगा। पाँच का स्क्वायर किया जाए तो पच्चीस होता है और उसी प्रकार एक जोड़ दिया जाए तो छब्बीस हो जाएगा। छब्बीस किसी भी ऑप्शन में नहीं है, ऐसे सवाल सॉल्व नहीं होगा दोस्तों। अब कोई सोच रहे होंगे ना कि दो में हम ना, दो में हम तीन जोड़ देंगे तो पाँच हो जाएगा, ठीक है, पाँच दिया है। अगर इसमें भी वैसा ही करेंगे, पाँच में कितना तीन अगर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच तीन आठ हो जाएगा। आठ किसी भी ऑप्शन में नहीं है दोस्तों। मतलब सारा तरीका लगाने पर यह सवाल सॉल्व नहीं हो रहा है, कैसे सॉल्व होगा, आइए बनाते हैं। देखिए इसमें क्या किया गया है, प्राइम नंबर दो पाँच पाँच, ये क्या है, प्राइम नंबर है, यानी अभाज्य संख्या। तो देखिए अभाज्य संख्या लिख लेते हैं सबसे पहले, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह, ये है अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर, और भी होते हैं आगे, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखा जाए कि जो दो संख्या है यहाँ पे दो, जस्ट इसका अभाज्य संख्या कौन सा आया, कौन सा नंबर आया, तीन आया। तो इसी दो में इसी तीन को जोड़ा गया है, यानी अगर इन दोनों को जोड़ा जाए तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो यही वाला पाँच देखिए यहाँ पर दिया गया है। सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, पाँच के जस्ट अगला कौन सा अभाज्य संख्या आया, यानी प्राइम नंबर सात आया, तो इसी पाँच और सात को जोड़ लेना है तो कितना आ जाएगा, सात पाँच बारह आ जाएगा। इसका राइट आंसर जो है ए हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं किया गया था, जस्ट मतलब देखिए दो के अगला अभाज्य संख्या क्या आता है, तीन आता है, तो उसी तीन को इसी दो में जोड़ लेना है तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। समझिएगा, पाँच का अगला अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर क्या आता है, सात आता है, तो उसी सात को इसी पाँच में जोड़ लेना है तो कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह हो जाएगा। ऑप्शन है इसका दोस्तों सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ए रहा आपका दूसरा क्वेश्चन, एस एस सी जी एल में पूछा गया था, पांच का संबंध देखिए बारह से है तो उसी प्रकार तेरह का संबंध क्या होगा। वीडियो को रोकिए और बनाइएगा दोस्तों।
देखिए कोई के तो मन में चल रहा होगा ना, कोई के मन में चल रहा होगा कि पाँच में हम दो से गुना कर देंगे तो पाँच दूना का दस हो जाएगा और दो अपना से जोड़ देंगे तो बारह हो जाएगा, ठीक है। वैसा ही अगर इसमें भी करेंगे तो देखिए तेरह दूना के छब्बीस हो जाएगा और उसी प्रकार दो जोड़ दिया जाए तो अट्ठाईस हो जाएगा। अट्ठाईस किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया है, ये लॉजिक गलत है, कोई और लॉजिक से बनेगा। देखिए बनाते हैं। <clears throat> इसमें देखिए क्या किया गया है, इसमें दोस्तों देखिए पांच के जस्ट अगला अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर कौन सा होते हैं, होते हैं सात। तो इसी सात को इसी पांच में जोड़ लेना है तो कितना हो जाएगा, पांच सात बारह हो जाएगा। बारह देखिए दिया है। सेम लॉजिक इसमें भी करना है, क्या करना है, तेरह के जस्ट अगला अभाज्य संख्या क्या आता है, सत्रह आता है। तो तेरह और सत्रह को उसी प्रकार जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह और सत्रह जोड़ने पर तीस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए बी में है। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दोस्तों ये रहा आपका अगला सवाल, तीसरा क्वेश्चन। बनाइए वीडियो को रोककर। बारह का संबंध देखिए छत्तीस से है तो उसी प्रकार चौदह का संबंध किससे होगा। अब कोई सोच रहे होंगे ना कि हम बारह में ना बारह में हम तीन से गुना कर देंगे तो बढ़ती छत्तीस हो जाएगा, ठीक है छत्तीस दिया है। चौदह में उसी प्रकार तीस से गुना किया जाए तो चौदह तिया अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस किसी भी ऑप्शन में नहीं है, ये लॉजिक गलत है। चाहे कोई सोच रहे होंगे ना कि हम बारह में ना बारह में हम दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह दूना के चौबीस हो जाएगा और बारह अपना से जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चार दो छः एक यानी छत्तीस आ जाएगा। छत्तीस देखिए दिया है। सेम वैसा ही इसमें भी कर दें करेंगे तो नहीं आ पाएगा। देखिए दो से गुना करेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस और जोड़ देंगे उसी प्रकार बारह तो हो जाएगा चालीस, आठ दो दस के जीरो हाँ चालीस आएगा। चालीस देखिए किसी भी ऑप्शन में नहीं है तो ए लॉजिक गलत है, कोई और लॉजिक से बनेंगे। चलिए मैं इसे सॉल्व करता हूँ, मतलब सारा तरीका लगाने पर सॉल्व नहीं हो रहा है सवाल, तो कैसे सॉल्व होगा आइए आप लोग को बताते हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या किया गया दोस्तों, बारह के दोनों संख्या को जोड़ दिया जाए तो दो एक हो जाएगा तीन, और इसी बारह को इसी तीन में गुना कर दिया जाए तो हो जाएगा बढ़ती आई छत्तीस। छत्तीस देखिए यहाँ पर दिया है। सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, चौदह के दोनों संख्या को जोड़ दिया जाए तो चार एक हो जाएगा पाँच, और उसी प्रकार इसमें चौदह चौदह इसी उसी प्रकार इसमें भी गुना करना है, ठीक है। तो चौदह को अगर पाँच में गुना करेंगे तो चौदह पचे सत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन सही होगा।
ध्यान से समझिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये रहा आपका चौथा सवाल। चौथा सवाल देखिए, बी का संबंध सोलह से है तो उसी प्रकार डी का संबंध क्या होगा? यह कुछ अलग ही है, बनाइए वीडियो को रोककर। अब कोई सोच रहा होगा ना कि देखिए बी आता है सर जी दो बार में, तो दो का हम नहीं, दो में हमें आठ से गुना कर देंगे तो आठ गुना का सोलह हो जाएगा, ठीक है, सोलह दिया है। डी आता है तो सर जी चार बार में, तो उसी प्रकार आठ से गुना करेंगे तो आठ चौके बत्तीस हो जाएगा। बत्तीस देखिए किसी भी ऑप्शन में नहीं है। <laughs> सवाल तो सॉल्व नहीं हो रहा है, कैसे सॉल्व होगा? चाहे और कोई सोच रहा होगा ना कि दो में हम ना, दो में दो में हम दो जोड़ देंगे तो चार हो जाएगा और चार का स्क्वायर कर देंगे तो सोलह हो जाएगा, ठीक है, सोलह दिया है। डी आता है देखिए चार बार में, उसी प्रकार दो जोड़ दिया जाए तो छः हो जाएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस होता है। छत्तीस बताइए कोई ऑप्शन में है? नहीं है। तो ऐसा सवाल सॉल्व नहीं होगा दोस्तों, मतलब सारा तरीका लगाने पर यह सवाल सॉल्व नहीं हो रहा है तो कैसे सॉल्व होगा? आइए आप सभी लोगों को बताते हैं। बी कितना बार में आता है? दो बार में। दो का पावर चार किया जाए दोस्तों तो कितना आ जाएगा? सोलह आ जाएगा। सोलह देखिए दिया है, किसी को समझ में भी नहीं आ रहा होगा कि दो का पावर चार कैसे मैंने करे, थोड़ा बता देते हैं इधर, ठीक है। तो दो का पावर चार का मतलब चार बार गुना करिए दो को, सॉरी चार लिखा गया, तो टोटल अगर गुना करेंगे तो कितना मिलेगा? सोलह मिलेगा, ठीक है, सोलह दिया है। सेम लॉजिक इसमें भी कर देना है। क्या करना है? डी आता है कितना दोस्तों? डी आता है आपका चार बार में, और चार का पावर चार कर देंगे, उसी प्रकार पावर में चार करना है इसमें भी और उसमें भी। देखिए सेम लॉजिक कर रहे हैं। तो चार का पावर अगर चार किया जाए तो कितना आ जाएगा? दो सौ छप्पन। ऑप्शन नंबर देखिए सी में दिया है, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और चार का चार का पावर चार का मतलब, चार का पावर चार का मतलब होता है चार बार गुना करिए, तो अगर इतना करेंगे दोस्तों तो बराबर में कितना आ जाएगा? दो सौ छप्पन। उसी प्रकार किए हैं सेम लॉजिक, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आपका पांचवा सवाल। बी एच का संबंध जे पी से है तो उसी प्रकार एफ एल का संबंध किससे होगा दोस्तों? इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले जो लेटर दिया है इन लोगों को क्या करना है, संख्या में लिख लेना है। बी आता है, बी आता है दो बार में, एच आता है कितना आठ बार में, जे आता है दस बार में, पी आता है सोलह बार में। ओके, इन लोग का अंतर देखा जाए तो कितना का आ रहा है, दो में आठ जोड़ा गया तो दस हुआ, आठ में आठ जोड़ा गया तो सोलह हुआ। सेम लॉजिक इसमें भी कर देना है, ठीक है, आ जाएगा आंसर। एफ आता है छः बार में, एल आता है बारह बार में, दोनों में आठ जोड़ा जाए तो कितना हो जाएगा, आठ छः आठ छः चौदह हो जाएगा, बारह आठ बीस हो जाएगा।
तो देखिए एन आता है चौदह बार में, एन चौदह और बीस है ना, तो देखिए एन आता है चौदह बार में और टी आता है बीस बार में, यानी एन टी होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए बनाइए तो छठा सवाल, जेड बी का संबंध ए वाई से है तो उसी प्रकार एच जे का संबंध किससे होगा? चलिए सबसे पहले इन लोगों को संख्या में लिख लेते हैं। जेड आता है छब्बीस बार में, बी दो बार में, ए एक बार में, वाई पच्चीस, पच्चीस बार में आते हैं। तो मतलब इन लोग का देखिए अंतर क्या है, इन लोग का अंतर नहीं है, एक दूसरे का विपरीत है, ठीक है। विपरीत क्या है? विपरीत को पहचानने के लिए मतलब अल्फाबेट्स के कौन सा ऐसा लेटर होगा जो जोड़ने पर सत्ताईस होगा। तो देखिए यहाँ पर छब्बीस और एक जोड़ने पर कितना आ जा रहा है, सत्ताईस आ जा रहा है। दो और पच्चीस जोड़ने पर सत्ताईस आ जा रहा है, यानी कि एक दूसरे के विपरीत है। सेम देखिए इसमें भी वैसा ही होना चाहिए, सत्ताईस ही होना चाहिए जोड़ने पर। ऑप्शन में से कौन सा ले ले, पहले सबसे पहले इन लोगों को लिख लीजिए, लिख लीजिए तो संख्या में एच आता है कितना, आठ बार में, जे आता है दस बार में। मतलब ऑप्शन में से हम कौन सा ले ले कि आठ में जोड़ने पर सत्ताईस होगा, दस में जोड़ने पर यदि सॉरी अट्ठाईस नहीं सत्ताईस होगा, और दस में उसी प्रकार जोड़ने पर सत्ताईस होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा ले ले, ए आता है उन्नीस बार में, तो उन्नीस में आठ जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा। क्यू आता है सत्रह बार में, दस में जोड़ेंगे तो हाँ सत्ताईस हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर इसका डी सही होने वाला है। एस आता है उन्नीस बार में, क्यू आता है कितना सत्रह बार में, आठ और उन्नीस जोड़ने पर सत्ताईस आ जाएगा, दस और सत्रह जोड़ने पर सत्ताईस आ जाएगा, यानी इसका जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, एस क्यू। ठीक है, अभी एग्जाम में एस एस जी डी में ही फिलहाल में पूछा गया था। इसे बनाइए तो एम एल का संबंध एन ओ से है, तो उसी प्रकार यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे कौन सा भरा जाएगा, ऑप्शन में से बनाइए तो। सबसे पहले तो इन लोग का देखना है कि इन दोनों का संबंध किससे कैसे कैसे है, ठीक है। एम आता है कितना, एम आता है तेरह बार में, एल आता है बारह बार में, एन आता है चौदह बार में और ओ आता है पंद्रह बार में। इन लोगों का कुछ अंतर देखिए तो कितना का आ रहा है, एक इसमें तीन का, देखिए इसमें एक जोड़ा गया और इसमें ऊपर वाला संख्या में तीन जोड़ा गया, इसमें भी ऊपर वाला संख्या में एक जोड़ा गया, यानी एक तीन जोड़ा गया है। तो मतलब ऑप्शन नंबर हम कौन सा ले ले ताकि एक तीन जोड़ने पर अगला आएगा, एक दूसरे से संबंधित होगा। देखिए तो जी आता है देखिए सात बार में, एक जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा, ठीक है, पाँच तीन आठ, हाँ यानी देखिए सी ऑप्शन इसका पकड़ा गया, ठीक है। देखिए दोस्तों जी कितना बार में आता है, ध्यान से देखिएगा, जी आता है सात बार में, ई आता है कितना पांच बार में, ठीक है। एच आता है कितना आठ बार में, एच कितना बार में आता है, एक और एच है तो आठ ही बार में आता है। तो देखिए सात में, देखिए कलर थोड़ा चेंज करते हैं, समझ में आएगा जल्दी। सात में एक जोड़ा गया ऊपर वाला संख्या में तो आठ हुआ, फिर उसके बाद इसमें वही सही करना है, तीन जोड़ना था ना ऊपर वाला संख्या में, तो हो गया पाँच तीन आठ और सात एक आठ, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों ऐसा ऐसा क्वेश्चन ना मतलब वहाँ सिस्टम में देखते ही मतलब दिमाग से ही बनाना है, ठीक है, बिना पेन उठाए, बहुत ही इजी रहता है। आप लोग को सबसे पहले ऐसा सवाल बनाने के लिए अल्फ़ाबेट संख्या में याद होना चाहिए, तभी आप लोग कर पाइएगा, चाहे कोडिंग डिकोडिंग हो चाहे ऐसा क्वेश्चन हो, ठीक है। चलिए मैं बनाते हैं, बनाता हूँ, चलिए बनाइए आप लोग वीडियो को रोककर। आर ई का समान डब्लू जैसे है तो उसी प्रकार अगला क्या आएगा, सेम क्वेश्चन है वैसा ही इसे भी बनाइए। एस एस जी डी में दो हज़ार चौबीस में पिछला वर्ष पूछा गया था, पिछला वर्ष नहीं सॉरी इसी वर्ष दो हज़ार चौबीस पूछा चल ही रहा है। आर आता है कितना अठारह बार में, ई आता है पाँच बार में, डब्लू तेईस बार में और जे दस बार में, ठीक है। अब इन लोगों में क्या किया गया है, अठारह में कितना जोड़ा गया कि तेईस हुआ, यानी तीन दो पाँच, यानी पाँच जोड़ा गया। इसमें भी देखिए पाँच जोड़ा गया, यानी ऊपर वाला संख्या में अठारह में पाँच जोड़ा गया तो तेईस हुआ, पाँच में पाँच जोड़ा गया तो दस हुआ। सेम वैसा ही करना है, ऑप्शन में से कौन सा ले ले। <clears throat> ऑप्शन नंबर डी को देखेगा, भी आता है बाईस बार में, बाईस में नहीं घट जाएगा, कम हो जाएगा, ये तो नहीं होगा, डी ऑप्शन नहीं होगा। क्यू सत्रह बार में, सत्रह पाँच बाईस और चार चार पाँच नौ, हाँ यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही होगा। ध्यान से समझिएगा, क्यू आता है सत्रह बार में, डी आता है कितना चार बार में, भी आता है बाईस बार में, आई आता है कितना दोस्तों, आई आता है नौ बार में। अब देखिए इनमें क्या किया गया है, पांच जोड़ना था दोनों संख्या में, ठीक है, पांच इसमें भी जोड़िए, पांच इसमें भी जोड़िए, कितना आ जाएगा सत्रह में देखिए पांच जोड़ने पर बाईस आ जाएगा, आएगा ना सत्रह पाँच बाईस। चार में पांच जोड़ने पर कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा, आएगा ना नौ, जो कि अभी तो पा गया, ठीक है, तो नौ आ जाएगा, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन मतलब बिना पेन उठाए सॉल्व करना है, ये नहीं कि दो चार घंटा लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे कुछ reasoning analogy जो कि हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। और वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।